हाँ तो दोस्तों Jsw Energy के Q3 के नंबर्स आ चुके हैं, तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको Jsw Energy के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम यहाँ पे क्वार्टरली बेसिस के नंबर्स की अगर हम बात करेंगे तो देखिए रेवेन्यू के नंबर्स यहाँ पे नाइन परसेंटेज से कम हुए हैं और ये नंबर आया है 1893 करोड़ पे। तो देखा जाए तो क्वार्टरली बेसिस पे रेवेन्यू के नंबर्स भले ही गिरे हैं, लेकिन जो प्रॉफिट का नंबर है वो इतना इंपैक्ट नहीं पड़ा है, क्योंकि ये नंबर फोर परसेंटेज से ही गिरा है। तो यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट कंपनी ने कमाया है ये है 320 करोड़ का। तो ये हमें इंडिकेशन देता है कि लगभग ये कंपनी के पास पोटेंशियल है लगभग हज़ार से 1200 करोड़ का प्रॉफिट हर साल कमाने का। उसके अलावा अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस के नंबर्स की अगर हम बात करेंगे तो देखिए 17 परसेंटेज से रेवेन्यू के नंबर्स यहाँ पे कंपनी के बढ़े हैं। तो ये नंबर काफ़ी अच्छे तरीके से इम्प्रूव हुआ है, लेकिन जो प्रॉफिटेबिलिटी है ईयर ऑन ईयर बेसिस की ये 125 परसेंटेज से बढ़ी है। यानी कि पिछले साल इस क्वार्टर में जो कंपनी ने नेट प्रॉफिट कमाया था तो उसके कंपैरिजन में प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पे डबल से भी ज़्यादा हमें बढ़ती हुई नज़र आ रही है। तो इसीलिए मार्केट ने इसे काफ़ी पॉजिटिव वे में लिया है और ये स्टॉक अगर हम देखेंगे तो अभी अपर सर्किट यहाँ पे Jsw Energy में लगा है। तो लगभग 318 पे ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है और लगभग चार सौ रुपये का हाई है। तो यानी कि लगभग 20 परसेंट अपने ऑल टाइम हाई से ये स्टॉक अभी नीचे ट्रेड कर रहा है। तो देखिए, अगर आपको रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर अगर आपको इन्वेस्ट करना है और जिस तरीके का पॉजिटिव मोमेंटम हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है मार्केट की तरफ से और जिस तरीके से गवर्नमेंट की तरफ से हमें यहाँ पे पूरे सेक्टर में पुश देखने को मिल रहा है, तो उसमें मुझे लगता है कि जिस ग्रुप से ये कंपनी बिलोंग करती है और यहाँ पे एक प्रॉफिटेबल बिजनेस हमें यहाँ पे नजर आता है और कंसिस्टेंटली वो अच्छे से परफॉर्म कर रहे हैं, तो मेरे ख्याल से ये कंपनी आपके रडार पे होनी चाहिए। और अगर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है तो मेरे ख्याल से डेफिनेटली आपने यहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए। तो दोस्तों, मैं होप करता हूँ कि Jsw Energy के Q3 के नंबर के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूँगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.